आज़े दिखते हैं कुस्चन नंबर 18 में दियावाय की एक तंबू नीचे से बेलनाकार है और उपर से उसी आधार पर संक्वाकार है नीचे बेलनाकार है उपर उसी आधार पर संक्वाकार है आधार का छेतरफल 25 मेटर आधार का छेतरफल में जो बृत्ताकार भाग है उसका छेतरफल यानि पाई आर स्क्वाइर का छेतरफल 25 मेटर और बेलनाकार भाग की उचाई ये 2 मीटर है यदि तंबु के भीतर वायू का आयतन 25 घन मीटर है तो तंबु के सिर्ष की भूमे से उचाई यात करो में से यहां से पूरा यहां तक के उचाई पुछा है ये 2 मीटर है अगर हम संकू के उचाई H मान लेते हैं और H का मान निकाल लें इस H का मान में H के मान में 2 मीटर हम जोड़ देंगे तो पूरा उपर से नीचे तक उचाई निकल जाएगा तो उसके लिए ये दिया वह है कि तंबू के भीतर का भीतर वायू का आयतन यानि कि इस पूरे भाग का आयतन संकू का आयतन प्लस बेलन का आयतन ये जो है पचीस घन मीटर के बराबर है ठीक है तो माना संकू की उचाई एच मीटर आधार की त्रीजिया तो दोनों का एक ही होगा बेलन तथा संकू के आधार की त्रीजिया बराबर आथ बेलन की उचाई बराबर बेलन की उचाई हम हेच्च मन कर देंगे बराबर दो मीटर तो तंबू का आयतन निकालेंगे तंबू का आयतन तंबू का आयतन बराबर बेलन का आयतन प्लस संकू का आयतन बेलन का आयतन पाई आर इस्वएर है एच्वन प्लस एक बता तीन पाई आर इस्वेर है एच्च तो पाई आधार का माले लें दूसरे होब है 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 अब दिखिए पाई आधार का छेतिफल दिया हुआ है पाई आधार बड़ाबर 25 बड़ गटर 25 मीटर स्क्वार और हवा का आयतन्त हवा का आयतन्त बराबर 75 मीटर क्यूब यह दिया हुआ है हवा का आयतन्त मतलब तंबू के अंदर जो हवा है उसका आयतन्त यह हो गया 75 यह 75 चलेगा यह हो गया 25 और इधर एच वन दू प्लस एच बटे तीन तो तीन माइनस दू बराबर एच बटे तीन एच बटे तीन बराबर एक एच बराबर कितना हो गया तीन मीटर यहीं संकू की उचाई जो है तीन मीटर आगया तो संपूर उचाई या क्या उच रहा है तंबू के सिर्ष की भूमी से उचाई यह लिखेंगे तंबू के सिर्ष की भूमी से उचाई बराबर बेलन की उचाई प्लस संपूर उचाई यह दो प्लस तीन बराबर पांट मीटर आगया तो फॉक्स का तरह ना कि दू एज कुस्चन नंबर एटीन एकदम से मिशी पर यही कुस्चन ही है बस मान बिमाय बदल दिया है बस कुस्चन नंबर बीस को नंबर नैंटीन होगिया था उसको आम लोग अठारेच वी तरबू कि दिया थां धू एज क्कुस्फितन नंबर एटीं कर लीजिए गा कूस्टा नमर ट्sm में एक वर्तन मद्द से बेलनाकार है मद्द से बेलनाकार है और सिरे उन्ही तरजियाओं के दो बराबर संकुओं से बंद है तरजिया बराबर है दो संकुओं है जिनके सिरे बाहर की हो रहा है आगे दिया है कि जिनके सिर्ष बाहर की हो रहे है बेलनाकार भाग की लंबाई सेंटीमेटर है यह बेलनाकार भाग की लंबाई 5 सेंटीमेटर सीरों के अर्थाज संकुाकार भागों के आधारों के ब्यास 2 सेंटीमेटर है तो इसका मतलब की त्रिजया 2 सेंटीमेटर सुरी ब्यास चार सेंटीमेटर है तो त्रिज्या कितना हो जाएगा दो सेंटीमेटर यहां से यहां तक त्रिज्या दो सेंटीमेटर दो सेंटीमेटर संकू की त्रिज्या दो सेंटीमेटर हो गया और संकू के उचाई यह 3 cm, यानि कि 3 cm, 3 cm तो संकू के आधार के तरिजया 2, उचाई 3 और बेलन के आधार के तरिजया 2 cm, और उचाई 5 cm सारी भिमा दे दिया है, क्या पूछ रहा है, तो बर्तन का यह था संकू के के आधार के तरिजया बराबर 2 cm, बराबर बेलन के आधार के तरिजया, तो यही बेलन के भी तरिजया हो जाएगी, संकू की उचाई ह बराबर 3 cm, और बेलन के उचाई है, हैं एच वन बराबर 5 cm, तो बरतन का आएटन, बरतन का आएटन बराबर कुसर मार्क है, कुसर मार्क करेंगे हम डिरेक्ट लिख रहे हैं, बरतन का आएटन बराबर, दो गुड़े संकू का आएटन, दो गुड़े इसलिए कर रहे हैं, दोनों संकुई एक समान है, एक संकु कायतन निकाल के दुगा गुड़ा करने के तो दोनों का निकल जाएगा, तो दो गुड़े संकु कायतन प्लस बेलन कायतन दो गुड़े, एक बटा तीन πाई r square h1 प्लस πाई r square h1 तो πाई r square का मले ले क्या बच्चा 2 गुड़े 3 यज प्लस H1 और 2 है ना पाई गुड़े 2 कावर 2 गुड़े 3 H का मान 3 सेंटिमिटर प्लस H1 5 5 दो 7 27 पाई का मान 22 गुड़े 7 रख दे रहा है यानिकि 88 सेंटिमिटर क्यूब उस बर्तन का आयतन हो जाएगा या 28 पाई इसमें 28 पाई दिया है 7 गुड़े कर सकते हैं 22 बटे साथ करेंगे तो 7 गुड़े 28 गुड़े 28 पाई कोई दिक्कत नहीं है तो यह हो जाएगा आंसर आये देखे कुश्चन नमबर 21 कुश्चन नमबर 21 में है एक बेलनाकार बरतन जिसकी उचाई 30 सेंटिमीटर जिसकी उचाई 30 सेंटिमीटर और तरिज्य Anne 10 सेंटिमीटर तरिज्या देखे यहां से यहां तक है 10 सेंटिमीटर पानी से भरा हुआ है उसी उचाई और तिर्जया का एक ठोस संकु धिरे-धिरे बरतन में डाला जाता है जब तक कि संकु उसकी तली को न छोले और फिर बहार निकाले जाता है अब बेलन में पानी की उचाई बताओ अब देखिए ये संकु है इस बेलन में पुरा पानी भरा हुआ था संकु को जब इसमें डाला गया तो पानी बहार निकलेगा और कितना पानी बहार निकलेगा संकु के आयतन के बराबर यानि कि हम निकले वे पानी का आयतन अगर निकालना चाहें तो आधार कितनी जडे रही है और उसी हमको उस उचाई का पता चल जाएगा पाने के उस उचाई का पता चल जाएगा जितना पानी बाहर गिरा है और वह पानी संकु के आयतन के बराबर होगा तो चलिए लिख लेते हैं संकु के अधार की त्रिज्या, आर बराबर 10 cm बराबर बेलन की त्रिज्या संकु के उचाई, ह संकु के उचाई हैं संकु के उचाई हैं, ह से बराबर 30 cm बराबर बेलन की browser बेलन की त्रij आ या, मैं इसलिए बराबर करें रहा हैं मैं कि जो चाइए वह हैं संकु की ऊचाई Ihnen बेलन के अधर किती यह बराबर, बेलन किती यह, ये दोनों बराबर हैं, इसलिए हम बीच में मान लिखकरके उसी के बराबर कर दे रहे हैं, अब यह देखें, यहां पो 30 cm हमको लिखना है, 30 cm अब निकले हुए पाने का आयतन बराबर संकू का आयतन यही होगा बाहर गिरे पानी का आयतन बराबर संकू का आयतन हो जाएगा क्योंकि जितना पाने बाहर गिरेगा संकू का आयतन के बराबर होगा अब यही बाहर गिरे हुए पानी की उचाही हो तो क्या बजाएगा देखिए पाई आर इस्क्वायर अच बराबर संकू का आयतन एक बड़े तीन यह एचवण कर देते हैं मैं लेते हैं एचवण है एक बड़े तीन पाई आर इस्क्वायर एच तो पाई से पाई आर इस्क्वायर से आर एचवण बराबर पानी जो है 10 cm नीचे चला आएगा, फुछ क्या रहा है? अब बेलन में पानी की उचाई बतब, तो 10 cm नीचे आ गया, पूरा 30 cm है तो बेलन में पानी की उचाई घटा देंगे? बेलन में पानी की उचाई बराबर संपुर्ण उचाई 30 में से पानी की उचाई जो 10 cm कम हुआ तो कितना हो जाएगा 20 cm यानि की बेलन में 20 cm पानी रह जाएगा 20 cm उचाई तक यहां से 20 cm और उपर से 10 cm तक का पानी बाहर गिर जाएगा ठिक तो यह होगा कुश्चन नबर 21 देखिए इसी पर आधारित आगे के सवाल है कुश्चन नमबर 21 खुल दो तो देखिए कुश्चन नमबर 22 जो है कुश्चन नमबर 22 और कुश्चन नमबर 27 यह दोनों सेम पैटन पर हैं और 21 की तरह कर जो अभी हम लोग किया है न सेम उसी तरह से है आयतन निकाल लेंगे और पानी के आयतन के बराबर कर देंगे तो पता चल जाएगा कि पानी किस उचाई तक गिरा देंगे तो किसी में पूच दिया है कि ऊपर से कितने नीचे आएगा तो सीड़ी सीदे जो एंसर निकला था यह कमान वो अखा देगा कि कितना उचाई तक रह जाएगा तो पूरी उचाई में से जो यह कमान निकला है उसको घटा देंगे तो हो जाएगा यह तो आप लोग कुश्यन नमर 22 और कुश्यन नमर 27 दोनों को आपनों कुश्यन नमर 21 की तरह कर लिजेगा मैं बताने जा रहा हूं कुश्यन नमर 23 कुश्यन नमर 23 एक समकूर्ट त्रिफुच को जिसका करण 6 सेंटीमेटर है और जिसके सेस कौर्ट 30 सेंटीमेटर और 60 सेंटीमेटर के हैं करण के चार और अप्च मान कर खुमाया जाता है कि उसके पूर्ण क्रमण से जो ठोस उत्पादित होता है उसका आयतन ग्याद करो तो पास्कूर्चित बढ़ाना है कुश्चन नबर 23 23 में कह रहा है कि एक समकूर त्रिफुज है ए बी सी जिसका करण AC 6 सेंटीमेटर है कह रहा है कि इसको करण के परितर घुमा रहे हैं जब करण के परितर घुमा रहे हैं तो यह बी डैस के पासर आ जाएगा और ये जो है ना एक तरह से कैसी आकृति बन जाएगी दो संक्वा का है डबल कौन का एक संक्वा नीचे बनेगा कौन सा बी बी डैस सी और बी बी डैस ए उपर का संक्वा और एक नीचे का संक्वा दो संक्वा बन जाएगा तो उत्पादित छोस का है आयतन, तो उसका आयतन गया, तो जो छोस उत्पादित होता है उसका आयतन, कहने का मतलब कि उपर बेले संकु का आयतन, प्लस नीचे बेले संकु का आयतन, टूटल आयतन पूछ रहा है, तो टूटल आयतन निकालने के लिए हमको दोनों संकु के आ इसकी अलग है, तो सबसे पहला काम हम करें, आधार की तरिजय कैसे निकलेगी, दोनों संकूओं का जो कामन आधार की तरिजय है, वो कैसे निकलेगा, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले हमको A-B और A-C नहीं पता है, यह तीशंस दिया हुआ है, करण दिया हुआ है, यह लंब हो जाएगा यह अगर कि हम यह कूण लेते हैं यह लंब यह कंड और यह आधार हो जाएगा। इसके हम यह लंब यह आधार यह कंड यह कंड लेते हैं. तो साइन साथ हंस बराबर त्रिभूज, ए, बी, सी में, साइन साथ हंस बराबर लंबड़कर्ण, ए, बी, बटा, एसी, रूट 3 बाइ 2, बराबर, ए, भी, नहीं पता, एसी च्छाओ, ए, बी, बराबर कितना हो जाएगा, छे, अंडरूट 3 बटा 2, मिन्स 3 रूट 3, यह हो गया, बी, सी निकाल ले, उसे तरह से, कास 60, कास 60 बराबर हो जाएगा, बी, सी बटे एसी, मिन्स, बी, सी बटे 6, और कास 60 का मान, यह बटा 2, बी, सी बटे 6, चे बटा 2, यहने कि 3, इस इंप्लाइज, बी, सी बराबर, तीन, सेंटिमीटर, अब आर का मान निकालना है, तो क्या करेंगे देखिए, तिरबूज, ए, बी, सी का छेतर पर हम दो तरह से निकाल सकते हैं, यह भुजा और यह भुजा एक दूसरे के लंबवत है, एक बटे 2, आधार गुड़े उचाई से निकालेंगे, यह बटा 2, B, C, गुड़े A, B, आधार गुड़े लंब से, और दूसरा यहाँ पर भी देखिए, यह, A, C, और यह, O, B, एक दूसरे के लंबवत हैं, तो व बराबर, एक बटा 2, B, C, गुड़े, A, B, फिर बराबर, एक बटा 2, एक बटा 2, A, C, यह पुरा आधार अधार गुड़े होगी, एक बटा 2 तो हड़ जाएगा, B, C का मन कितना, 3, एक बटा 2, एक बटा 2 कर जाएगा, 3, गुड़े, A, B का मन, 3, अंदर रूट 3, बराबर, A, C, 6, और गुड़े, O, B, B, O, B को हम R माने हैं, न, चलिए रहने देता है, या, चलिए R इसको रख देता है, तो, R बराबर, 3, गुड़े, 3, अंदर रूट, इच्छा, तो, 3, अंदर रूट 3, बाइट 2, R कमार हो गया, कुछ कटेगा तो है ने, पास करो तो, अब दी शंको का आयतन, दी शंको का आयतन बराबर, उपर वाले संको का आयतन, निकालेंगे, क्या होगा, 1 बटा 3, पाई, आर स्क्वाइर, गुड़े, O, A, प्लस, 1 बटा 3, पाई, आर स्क्वाइर, गुड़े, O, C, दीखें, उपर वाले संको लेंगे, तो, आधार के तीजा तो यह लेंगे, उचाई, O, A, लेंगे, नीचे वाले संको लेंगे, तो, आधार के तीजा तो यह लेंगा, उचाई, O, C हो जाएगा, इसलिए हमने यहां उचाई, पाई, आर स्क्वाइर, होगा, न, H का मतलब O, C, यहां पर H का मतलब O, A, अब 1 बटा 3, पाई, आर स्क्वाइर, कामन है, यहां हो जाएगा, O, A, A, प्लस O, C, 1 बटा 3, पाई, आर स्क्वाइर, गुड़े, A, प्लस O, C, मतलब AC हो जाएगा, AC हमने इसलिए कर दिया कि AC का मान हमको पता है, अब मान रग दीजिए, 1 बटे 3, पाई, गुड़े, आर का मान, 3, अंडरूर्ट 3, बटे में 2, AC का मान छे, तीम दुना के छे, मेंस कितना हो जाएगा, 3, अंडरूर्ट 3, पाई, सेंटिमेटर, क्यूट, यह, 3, अंडरूर्ट 3, अंडरूर्ट 3, अच्छा पाईगे, इसलिए, बोट लिन शोपनेचे, बुड़ा करेंगे, यह आप देखिए मिस्टेक हो रहा था, आर स्क्वाइर है ना, आर का मान दो बाल लिखाएगा, और गुड़े 6, यह तो हो गया, ठीक, इतना हो गया, अब क्या होगा, तो 27 बटा 2, पाई, सेंटीमीटर, क्यों, यह एंसर होगा, थोड़ा से मिस्टेक हो गया था, आर स्क्वाइर का मन लग की दो बार इसको लिखना था, हमने एक ही बाल लिखा था, चली हो गया, चली क्वेशन नमबर 24, क्वेशन नमबर 23 की तरह ही है, बस उसमें कोण जो 30 संस और 60 संस यहां पर 45 संस क्योंकि सम दिबावत रिवोज दिया है, और कर्ण जो उसमें 6 इंटीमीटर दिया था, यहां पर ए दिया है, तो निकालेंगे उसी तरह से, थोड़ा सा इसलिए मैं करूँगा, तिरवोज A, B, C में साइन 45 संस बराबर, A, B बटे, A, C, A गोड़ा अंडर रूट 2 बराबर, A, B बटे, A, यानि की A, B बराबर, या ऐसी कादर, इसी प्रकार, इसी प्रकार, न, B, C भी हमारा, A, B बाइ अंडर रूट 2 ही आएगा, ठीक है, इतना सेंटीमीटर ही आगे अनि, कास कालेंगे तो कास कभी 1 बाइ रूट 2 होता है, इसलिए A, B रूट 2 हो जाएगा, त्रिभूज A, B, C कच्छे त्रिफल, थोड़ा सा मैं फास्ट करूँगा, क्योंकि कोश्यन नंबर 23 की तरह है, A बटा 2, B, C गुड़े A, B, बराबर A बटा 2, A, C गुड़े O, B, A बटा 2, A बटा 2 कड़ गया, B, C, A गुटा अंडरूट 2, उड़े A, B, A गुटा अंडरूट 2, बराबर A, C, A और O, B, R, तो, A, C, A से कड़ गया, R बराबर हो गया, A बाइ 2, अब D संकु का आइतन, बराबर A बटा 3, पाई R स्क्वेर O, A, प्लस A बटा 3, पाई R स्क्वेर O, C, 1 बटा 3, पाई R स्क्वेर O, A प्लस O, C, 1 बटा 3, पाई R स्क्वेर गुडे, A, C, तो, 1 बटा 3, पाई R का मतलब A स्क्वेर बाइ 4, इन्टू, A, C का मतलब A, कि, कितना हो जाएगा, पाई A क्यूब बाई 12, सेंटिमेटर क्यूब, अच्वेर ये मात्रक नहीं दिया है, दोनों मात्रक नहीं दिखेंगे, A सिप A दिया है, ये तो वो क्या आयतन, और क्या पुछा था, तो पादे ठोस का प्रिष्ट और आयतन ग्याद करो, तो, ठोस का प्रिष्ट, इस संग्यों की तिपर अच्वेर ये, और इस संग्यों की तिपर इविश्ट बराब़े, पाई आर इसके लिए L A B हो जाएगा प्लस पाई आर इसके लिए B C हो जाएगा तो पाई आर A B प्लस B C पाई गुडे आर कामां A बाई टू और A B A बाई अंडरूट्ट्ट्टू प्लस A बाई अंडरूट्ट्टू पाई गुडे A by 2 2A by under root 2 उसे 2 कट गया पाई A square by under root 2 यह हो जाएगा उसका पिस्ट पाई A square by root 2 और आइतन हो जाएगा पाई A cube by 12 यह दो आइन सब जाएगे घ्क एकी नहाएगा झाएगे थाएगे झाल झाल बाद Raptody झाल झाल